एडिल और उसके बेटे ने घायल आदमी को हेल्प की पर बाद में इने पता चलता है कि वो जेल से भाग कर आया हुआ था उसके बारे में और भी जानने के बाद यह डर चुके थे पर इनके नसीब में कुछ और ही था हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको लेबर रड़े यह 2013 की एक रोमैंटिक ड्रामा हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ यह एक बहुत अमेजिंग सी मुवी है और इसके एंडी में बहुत यह अच्छी है तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बिना इस तरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करत है हेंडी की स्कूल अब खुलने वाली थी तो उसके पैर्स लेने के लिए सूपर शॉप में जा रहे थे इनकी गाड़ी की कंडिशन बहुत ही खराब हो चुकी थी पर एडल को इसके बारे में जादा पता नहीं था तो इस वाज़े से गाड़ी को रिपेर भी नहीं करती वैसे ही यह जा रहे थे हैंडरी के फादर ने और एक शादी कर ली थी और उन्हें एक बेटी भी थी सैटर्डे संडे पर हो हैंडरी को घर पर लेकर जाते हैंडरी हमेशा अपनी मदर का बहुत खैल रखता है एडल हमेशा डर-डर कर रहती है तो इस वाज़े से उसके अचनक से फ्रैंक को चोट लगी थी तो हैंडरी से कहता है क्या तुम मेरी मदर के साथ आयो मैं आपकी हिल्प नहीं कर सकता फ्रैंक ने एडल को देखा और हो कहता है तुम्हारी मदर मुझे हेल्प कर सकती है उससे कही पर जाना था तो राइड मांगता है इसके बाद यह होनों एडल के पास गये एडल फ्रैंक को देख कर गयती है कि हम आपको लिफ नहीं दे सकते हैं फ्रैंक हैंडरी की गले पर हाथ लगाता है इंडारेक्टली उसे धंकी दे रहा था कि उसे उसे लेकर जाना ही पड़ेगा एडल भी फिर इस बात को मान जाती है फ्रैंक ने होस्पीडल की खिड़की से में नीचे गिर गया और वहाँ से मैं भाग किया फ्रैंक एडल से बुछता है मुझे सिर्फ थोड़ा टाइम तुमारे पास रहने तो एडल पुछती कि क्या तुम हमें हर्ट करोगे फ्रैंक कहता है मैंने जान बुछ कर मेरे लाइफ में किसी क को भी हड ने किया वो प्रामिस करता है कि घर में उसे हेल्प करेगा एडल ने कहा कि घर पर हमेशा लोग आते रहते हैं अगर मुझे को चुआ तो तुम बच कर नहीं जापाऊगे फ्रैंक कहता है कि मैं अभी अभी तो जेल से बाहर आया हूँ फिर से क्राइम करकर मैं अं जाओगे इसके लिए उसके पास एक सोलूशन था वो गहता कि मैं तुमारे हाथ पेर बान देता हूँ इससे सब लोगों को लगेगा कि मैंने तुम्हें किड्नैप किया था और तुम पर कोई भी शक भी नहीं करेगा एडल भी इस बात के लिए मान जाती है उसने हेंडरी क फ्री रखा था इसके बाद वो कुक करने लग जाता है वो एक बहुत ही अच्छा गूप था और उसने बहुत ही अच्छी सी डीज बनाई है अडल के हाथ बंदे हुए थे तो अपने हाथों से उसे खिलाता है हेंडरी को एक बात याद आती है एडल हेंडरी को एक दिन क्या वो आदमी फ्रैंक हो सकता है फ्रैंक ने एडल से बुझा कि ट्रेन कब से स्टार्ट होती है एडल के थी कि सुबा ट्रेन स्टार्ट हो जाए कि फ्रैंक का उनी ट्रेन में से भाग जाने का प्लान था हेंडरी रात में एडल को देखने के लिए आया तो आपने बेट स से बंदी हुई थी फ्रैंक नीचे सो रहा था हैंडरी सुवा फ्रैंक से बुचता है तुम इस तरीके से भाग कर कैसे आके कि तुम्हें कोई गार्ड विगरा देखनी रहा था फ्रैंक गया था कि गार्ड को स्मोक करने के लिए जाना था तो मैंने कहा इस जैसे तुम चले ज पुछ ते हैं कि आज तुम मुझे क्यों नी बान रहें फ्रांग कहता है कि अब वी पुलिस ने तुम सच बोलोगी कि मैंने एक्च्वल में तुम्हें बान कर रखा था फ्रांग को ट्रेन की कोई भी आवाज नहीं आ रही थी तो एडल के थी है कि लेबर डे का विकेंड है तो इस वज़े से कोई भी ट्रेन नहीं आएगी अब दो दिन दिन के लिए वो फसे हुए थे फ्रांग उन पर कोई भी बोज नहीं बनना चाहता था तो इसी वज़े से घर में सब काम करने लग जाता है उसने स्टेज को रिपेर कर दिया गाड़ी भी खराब थी तो गाड़ी को ओइल भी चेंज कर देता है एडल को एगाद मी जादा प्राइज में लकडिया बेच रहा था तो फ्रांग ने उसे वान किया पूरे घर के भी उसाफ सफाई करता है हैंडरी को बेजबॉल खेलना भी उसने सिखाया अचानक से उनका नेवर आ जाता है फ्रांग ने एडल को पगड़ लिया और हैंडरी को डोर ओपन करने के लिए काओ वो कहता है कि इस नेवर को जल्दी से घर भेज दो उसे शक नहीं होना चाहिए नेवर कहते हैं मेरे वास कुछ एक्स्ट्राइपर्स थे पीच थे तो इसलिए में तुम्हारी मदर को देने के लिए आया हुआ था तुम्हारी मदर का है हैंडरी कहता है कि वो बात ले रही हैं नेवर कहते हैं, अभी अभी जेल से एक कईदी छुटा हुआ है, तुम्हें इस तरीके से डोर नहीं खोलना चाहिए, मैं इसी बारे में तुम्हारी मदर को वान करने के लिए आया हुआ था, जराबना ख्याल रखना, हैंड्री उसे यकिन दिलाता है कि इस बात को समझ सकता ह नेवर के जाने के बात एडल फ्रैंक पर गुसा आओगे, वो कहती है, मेरे बेटे को इस तरीके से तुम कभी भी यूज मत करना, इस तरीके से किसी से जुट बोलना, ये बात में उसे नहीं सिखा सकती है, फ्रैंक भी इस बात कर रिस्पेक करता है, फ्रैंक ने कहा कि करें पाई बनाते हैं, फाइनल लेयर लगाते हैं अडल के हाथ थरथरा रहे थे, तो फ्रैंक उसे कॉन्फिडन्स देता है, ये दोनों एक दूसरे के करीब आने लग गए थे, ये बात हेंरे ने नोटिस की, रात में यहाँ से एक पुलीस गुजरा, वो फ्रैंक को इढू अगली सुबा, फ्रैंक ने फिर से एडल के घर में बहुत सारे काम किये, उसे हर एक जीज में हेल्प करता था, गाड़ी का टायर कैसे बदलते हैं, ये भी चीज उसने हैंरी को सिखाए, गहता है, जब तुमारे साथ कोई लड़की होगी, तब उस वक्त ये चीज तुम न करना सिखाया, एक दिन हेंरी ग्रोसरी शॉपिंग के लिए गया हुआ था, वहाँ पर जब वो सोडा बाई कर रहा था, तो एलेनॉर नाम की लड़की उसे बात करती है, कहती ही कि अलूमिनियूम की टीन में अगर तुम कुछ भी पीते हो, तो इससे तुमारी मेमरी खराब होती है, वो इस टाउन से नहीं थी, तो हैंडरी से बुछते है कि क्या इस टाउन में कुछ इंडरस्टिंग करने जैसा है, हैंडरी ने कहा कि तुम यहाँ पर बॉलिंग कर सकती हो, इसके बाद वो सब सामन लेकर काउंटर बढ़ गया, और उसके पास एक रेजर भी था, उनर बुछता है कि तुम्हारी मदर के लिए रेजर सही नहीं है, हैंडरी कहता है कि रेजर मेरे लिए है, उनर ने भी इस बात के बारे में जादा सोचा नहीं, और उसे केरफुल रहने के लिए कहा, वो जब घर आ रहा था, तो पुलीस हर जगा पर फ्रैंक की फोटो लग के आके, नेवर ने कहा कि मुझे ज़रा अर्जंड काम है, मुझे ज़रा बाहर जाना पड़ेगा, तो क्या मेरे बेटे का तुम खैल रख सकती हो, उसका बेटा पैरलाइस था और जादा कुछ भी बोल नहीं सकता था, इस तरीके से फ्रैंक के घर में होते हुए, एडल बहुत ही ज़ादा फोर्स किया, तो इस वज़े से एडल को उसके बेटे का खैल रखने के मानना पड़ता है, नेवर के जाने के बाद, नेवर के बेटे बारी को फ्रैंक न देखा, बैरी कुछ भी ज़ादा बोली गाने, तो इस वज़े से फ्रैंक के लिए प्रॉल्म नह भा था रात में जब सब मिलकर टीवी देख रहे थें तो न्यूस पर फ्राइंक की न्यूस आई यह जब बैरी देखता तो इस न्यूस से ओर डिस्ट भूगया जब उसकी मदर उसे लेने की लिए तो फ्राइंक छुप जाता है पर बैरी फ्राइंक का नाम ले रहा था वो सह इसे बोलनी बात था तो इस वज़े से उसकी मदर को कुछ अलगी लगा उसे जोर से चाटा मारती है और उसका मुग बन कर देती है रात में एडल और फ्रैंक के दोनों मिलकर प्लान बना रहे थे अब इने लगता है कि इन दोनों को साथ में भाग जाना चाहिए फ्रैंक बु जाने वाले हैं उसे अपने फादर के पास अकेला चोड़ कर जाएंगे इस बात से उसे बहुत बुरा लगा फ्रैंक के उपर मर्डर का चार्ज था और इसी वज़े से वो जेल में था वो एडल से कहता है कि मैंने किसी का भी मर्डर नहीं किया मुझ पर एक्सिडेंटी इल करता है कि क्या ये बेबी मेरा है तो उसके वाइफ कहती है तुम्हें बहुत बड़े फूल हो उसका बेटा नहीं था हुसे मार रही थी तो फ्रैंक ने सिर्फ उसे पूष किया और इसी वज़े से सर पर चोट लगनी की वज़े से उसकी वाइफ की डेथ हों कि फ्रैंग ने उपर जा कर देखा तो इसकी वाइफ ने अपने बेटे को पाट टब में टाल कर उसका मर्डर कर दिया था इस सब की वज़े से पुलीस को लगा था कि फ्रैंग नहीं अपनी फैमिली को मार डाला ये सिर्फ एक एकसिडेंट था और इसमें फ्रैंग की कोई भी गलती नहीं थी एडल कहती कि ये बात तुम्हें सब लोग को समझानी चाहिए फ्रैंग ने कहा कि अब उस इंसिडेंट को बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है कोई भी मुझ पर बिलिव नहीं करेगा सुबा होने पर एडल हेंडरी को कहती है कि हम कैनडा जाने वाले है इसके बारे में और भी हमें इंफॉर्मेशन चाहिए तो लाबरेरी में जाकर कुछ बुक्स लेकर आओ यही बुक्स जब हेंडरी ले रहा था तो उसे फिर से एलेनॉर दिखती है हेंडरी ने उसे पुचा कि तुम यहाँ पर कैसे आई एलेनॉर कहती है कि मेरे फादर और मदर का डिवास हो चुका है वो पहले अपनी मदर के साथ रहती थी पर मदर का अब एक बॉइफरेंट है उसके साथ वो शादी करना चाहती थी तो इसी वज़े से एलेनॉर को उसके फादर के पास उसने भेज़ दिया है हेंडरी कहता है कि मेरी मदर का भी अभी-अभी एक बॉइफरेंट बना है Eleanor कहते हैं कि boyfriend की वज़े से आदमी ज़रा पागल हो जाता है वो क्या decision लेते हैं यह उन्हें ही पता नहीं चलता Eleanor ने कहा कि तुम्हें अपनी मदर से जाकर बात करनी चाहिए Henry को यह बात इतनी ज़्यादा सही नहीं लगती अब weekend आ चुका था तो Henry के फादर उसे लेकर जाते है फादर कहते हैं कि तुम्हें स्कूल के स्पोर्ट्स में अब ज़रा ध्यान देना चाहिए Henry कहते हैं कि मैं डांस करना चाहता हो फादर ने कहा कि अगर तुम डांस करोगे तुम्हें लोग ज़रा अलग समझेंगे यह सब चीज़े बताने के लिए घर पर कोई भी आदमी नहीं है तो इसी वज़े से मैं तुम्हें यह सब बता रहा हो घर पर आने के बाद Henry ज़रा अफसेट था एडल उसे बुछती है कि क्या हुआ है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है मैंने और फ्रैंक ने डिसाड़ किया है कि हम भाग कर कैनडा में चले जाएंगे Henry रोने लग गया पुछता है क्या मैं तुम्हें फिर से कभी देख पाऊंगा एडल कहती कि तुम ऐसे क्यों बात कर रहे हो तुम मेरे साथ चलोगे वो फिर उसे गले लगा लेती है अब सब मिलकर सामान वेगरा पैक करने लग गए एक दिन Henry एलेनोर से मिलने के लिए आया एलेनोर हैंडरी को फ्रैंक के बारे में बुछती है तो Henry ने कहा क्यों अच्छा है हम सब मिलकर कैनेडा जा रहे है एलेनोर बहुत ही स्मार्ट थी वो गहती है कि अब स्कूल स्टार्ट होने वाली है और तुम सब लोग भाग रहे हो क्या प्रीजन से जो कईदी भागा हुआ था क्या वही तुमारी मदर का बॉर्फरेंड है हैंडरी हा कहता है एलेनोर ने हैंडरी से कहा ये तो बोनी अनकलाइड की तरह हो क्या वो दोनों भी चोर थे और यसे ही भाग रहे थे पर पुलीस ने उन्हें मार डाला था एलेनोर अकिली थी तो हेंडरी भी उसे छोड़ कर ना जाए इसी वज़े से उसे डराने की ओख कोशिश कर रही थी फ्रैंक को अपनी चोट से ज़्यादा तकलिफ होने लग गई थी एलल कहती कि मैं फार्मसी से जाकर कुछ मेडिसीन लेकर आती हो फ्रैंक इसके लिए मना कर रहा था पर फिर भी एलल को इसकी जरूरत लगती है वो जाकर गारी में बेटी है पर इसे स्टार्ट ही नहीं कर वाती है एक चीज थी जो उसे खाय जा रही थी फ्रैंक ने आकर उसे पूछा क्या तुम मेरे साथ नहीं आना चाहती एलल कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है जब मैंने हैंडरी की डिलिवरी की उसके बाद और एक बच्चा होने के लिए हमने ट्राय किया था मैं प्रेंगनन्ट हुए और मुझे मिस्कैरेज हो गया था इसके बाद उसने बहुत बाद ट्राय किया था पर हर बार मिस्कैरेज हो जाता एडल इस बाद की वज़े से बहुत ही जादा तूट गई थी एक बार जब वो pregnant रही तो उसे बेटी हुई थी पर delivery के वक्त थी उसकी बेटी की death हो गई थी इस सब की वज़े से हमेशा हो sad रहने लग गई थी इसी वज़े से उसका husband उसे छोड़ कर चला गया था उसने Frank से कहा कि मैं तुम्हें कोई भी family दे नहीं सकती फ्रैंक ने कहा कि already तुमने मुझे family दे दी है वो Henry को ये अपना बेटा मानेगा एडल कोई बात अच्छी लगी इसके बाद ये सब मिलकर घर की साफसफ़ाई करते हैं और अगली दिन जाने वाले थे सुबा जल्दी उठकर छुपके से अपने फादर के घर की लेटर बॉक्स में वो रख कर आता है जब वो घर पर वापस आ रहा था तो एक police officer ने उसे notice किया वो कहते है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे हैं चलो मैं तुम्हें घर पर lift दे देता हूं हेंडरी तो पहले इसके लिए मना करता है पर police officer मानते नहीं उन्होंने पूचा कितने सुबा तुम कर क्या रहे थे हैंडरी कहता है कि मेरे फादर के घर पर कुछ छोड़ कर गया था तो इसी वज़े से लेने के लिए आया था police officer ने देखा कि adult गाड़ी में सब कुछ सामान भर रही थी यह उसे ज़रा suspicious लगा आगर वो adult से बात करता है वो कहता है कि क्या आप कही बस जा रही हो adult ने खा कि कुछ दिनों के लिए हम ज़रा trip पर जा रहे हैं अज सब बच्चों के school स्टार्ट हो रही थी तो यह और भी ज़्यादा suspicious था police officer कहते है कि मैं आपकी ज़रा मदद कर देता हो कुछ boxes रखने में उसने adult को help की उसे ज़्यादा कुछ भी suspicious लगा नहीं जाते वक्त वो adult का handshake ले रहा था पर adult का हाथ थरते आ रहे थे तो henry उसका handshake करता है उपर से फ्रैंक छुप कर यह सब को चीज़े से देख रहा था police officer के जाने के बाद फ्रैंक एता है अब हमें जल से जल यहां से चले जाना चाहिए एडल और henry फिरे दोनों बैंक में आये बैंक से सारे बैसे वो विट्रॉल कर रहे थे यह बात जरा वहां कि employee को suspicious लगे तो अपने manager के पास की manager एडल से कहता है कि अगर आप इतनी जादा amount withdrawal कर रहे हो तो generally लोग चेक मिलेते हैं एडल कहती कि आज किल में जादा घर से बाहर निकलती नहीं तो इसी वज़े से सब बैसे निकाल रही थी फिर भी उसे suspicious लग रहा था तो Henry हस्ते हस्ते कहता है कि हम दोनों Bonnie and Clyde की तरह इस country से illegally अलग country में जाकर रहने वाले है इसे वज़े से सारा account खाली कर रहा है manager ने इस पर हस दिया और सारे वेसे उसे दे देता है ये बात Henry ने Frank से इसी की थी कि अगर आप इस तरीके से सच बोलोगे तो लोग आपको seriously लेंगे ने इसी के parallel में Frank जब घर पर था तो अचनक से एडल की neighbor घर में घुस कर आती है उसने Frank को देख लिया वो एडल के बारे में बुच्छ दिया तो Frank के अदाए कि ज़रा बाहर गई है मैं घर की fixing करने का काम कर रहा हूँ neighbor को शक चला गया और वहाँ से हो चली जाती है एडल के वावस आने से पहले Frank को घर पर call भी आया था ये Henry के फादर का था और वो worried थे एडल जब घर पर आये तो Frank केता है कि हमें जल्दी से यहाँ से निकल जाना चाहिए लोगों को शक होने लग गया है अचानक से पुलीस के साइरन की आवाज आने लगके ये realize करता है कि अब वो भाग नहीं सकते Frank ने फिर रसी लेकर एडल और हैंडरी दोनों को बान दिया अगर किसी लड़की ने तुम्हें बैड फिल कराया तो लड़की तुम्हारा टाइम डिजर्व नहीं करती Frank एडल से यहता है कि मैंने तुम्हारे साथ जो टाइम स्पेंड किया इसके लिए मैं फिर से 18 साल जेल में जा सकता हो इसके बाद Frank ने सरेंडर कर दिया उसने एडल और हैंडरी के हाथ बान दे थे यानि सब को लगे कि एडल उसमें involved नहीं थी उसे कोई भी प्रॉल्म ना है Frank को अरेस्ट होकर फिर से सजा हो गई एडल ने प्रोस्टिकुटर से बात करकर Frank को जेल से बाहर निकालने की कोशिश की पर प्रोस्टिकुटर एडल से यता है कि अगर तुमने सब कुछ सच-चच बता दिया तो शायद तुमें प्रॉलम आ सकता है तुमारी हैंडरी की कस्टडी भी जा सकती है एडल हैंडरी को खोना नहीं जाती थी तो इस वज़े सो कुछ भी कर नहीं पाती कुछ मंद के बाद एडल ने रियलाइस किया था कि हैंडरी को अपने फादर के पास रहना चाहिए तो अपनी कस्टडी उसने दे दी थी उसने फिर फ्रैंक से मिलने की भी कोशिश की थी पर फ्रैंक सोलिडरी में था तो जेल में उसे मिलने पाया वो हर रोज उसे लेटर लेखती थी पर बाद में सब लेटर उसके वापस आके फ्रैंक को अल्डेटरी ट्रांसपर हो चुका था इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत सारे साल गुजर जाते हैं हैंडरी अब कॉलेज में जाने वाला था उसके एक गल्फरेंट बनी थी और फ्रैंक ने उसे जो भी चीज़े सिखाई होए थी ये लाइफ में उसे हेल्फूल होती है एक दिन हैंडरी के फादर ने उसे बात की कहा कि तुमारी मदर बहुत जादा ब्यूटिफूल थी वो हमेशा प्यार में रहना चाहती थी जब हमारी लाइफ में प्रॉलम आये तो बहुत जादा सैड हो चुकी थी अगर कोई दूसरा आदमी होता तो उसे हेल्प करता पर बहुत जादा टाइम गुजर चुका था और मैं एंक नॉर्मल लाइफ चाहता था तो इसे वज़े से मैंने तुमारी मदर को छोड़ दिया मैने तुमारे साथ यह जो सारे साल बिता है मैं सिर्फ तुमारे साथ बॉंदिंग करना चाहता था मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता है हैंडरी भी अपने फादर को माफ कर देता है उसने फादर से खा इलास्ससमर मेरी मदर के साथ बिता शाथ हो वो पूरा समर एडल का खैल रखता है इसके बाद और भी साल गुजर गए हैंडरी की शादी हो गई थी उसने अपने एक बेकरी डाली थी जो रेसी भी फ्रैंग ने उसे सिखाई थी यह उसकी बहुत ही फेमस बन गई थी एक मैगजिन में भी उसकी फोटो आई थी यह फोटो जेल में फ्रैंग देखता है और इसे उसने पहचान लिया उसने फिर हैंडरी को एक लेटर लिखा वो कहता है कि उस पर वो बहुत ही जादा प्राउड है अब वो जेल से निकलने वाला था और चाता था कि एडल के साथ हो जाकर है एक फैमिली की तरह रहे यह करने के लिए पहले उसने हैंडरी की परमिशन ली हैंडरी लिखता है कि उन्होंने प्यार किया था फिर से एक दूसरे से मिले और जो भी टाइम इनके पास अब बचा है एक साथ ही स्पेंड करेंगे एक दूसरे का खैल रखेंगे इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है एक बहुत लिए अनेक्सपेक्टेड और अलगी सिचुएशन की रोमैंटिक मूवी थिए अगर आपको वीडियो चलखता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट शरू कर दीजेगा बहुत सारे मूवी लेकर आते रहते हो तो प्लीज चानलों को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम विर से मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तक लिए थांक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया